नमस्कार साथियों, KhushJivan के यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वृश्चिक राशि का अक्टूबर 2024 का राशिफल कैसा रहने वाला है। सबसे पहले बात करेंगे आपकी आर्थिक स्थिति को लेके। इस महीने आपकी आर्थिक स्थिति में अच्छा सुधार होगा। इस महीने अचानक किसी प्रकार का धन लाभ आपको हो सकता है। धन निवेश के लिए महीना ठीक है। शेयर मार्केट का काम करने वालों के लिए भी महीना ठीक रहने वाला है। धन लेन देन में सावधानी रखें, नहीं तो किसी प्रकार का आपका नुकसान हो सकता है। आप अपने ऊपर कुछ ज़्यादा ही धन खर्च कर सकते हैं। बात करते हैं आपके व्यापार और करियर को लेके। व्यापार इस महीने अच्छा रहेगा। आपके व्यापार को एक और नई दिशा मिलेगी इस महीने के अंदर, यानी कि आगे बढ़ा सकते हो आप अपने व्यापार को। किसी नए बिजनेस की शुरुआत आप इस माह में कर सकते हैं। <clears throat> जिन लोगों का एक्सपोर्ट और इंपोर्ट का बिजनेस है उनको भी अच्छा लाभ इस माह में मिलेगा। जिन लोगों को, जिन लोगों का टूर और ट्रेवल्स का कारोबार है उनको भी अच्छा लाभ होता हुआ दिखाई दे रहा है इस महीने के अंदर। सरकारी काम अगर बहुत दिनों से रुका हुआ है तो वो इस माह में हो सकता है। करियर में कोई बड़ी उपलब्धि आपको मिल सकती है। नौकरी में अच्छा प्रमोशन हो सकता है, इसी के साथ आपकी सैलरी भी बढ़ सकती है। नौकरी छोड़ने में ज़्यादा जल्दबाजी ना करें, अगर कहीं से आप नौकरी छोड़ना चाहते हैं तो थोड़ा रुक के छोड़ें। छात्रों में इस महीने आलस का भाव ज़्यादा रहेगा तो आलस ना करें और मेहनत करें पढ़ाई के लिए। छात्रों का मन इस महीने चंचल भी रहेगा, किसी एक चीज़ में नहीं टिकेगा कि कभी सोचेंगे ये करूं, कभी सोचेंगे वो करूं, वो पढ़ाई करूं, तो उसमें उलझना नहीं है। छात्रों को किसी कंपनी की तरफ से इंटरव्यू का कॉल भी आ सकता है। इस महीने कोई परीक्षा है तो पेपर अच्छा रह सकता है। बात करते हैं आपके पारिवारिक जीवन को लेके। परिवार में आपको अपने से बड़ों का अच्छा आशीर्वाद मिलेगा। घर में किसी प्रकार की प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं, इसमें घर खरीद सकते हैं, फ्लैट खरीद सकते हैं, वाहन खरीद सकते हैं, कोई भी चीज़ खरीद सकते हैं। घर में कोई मांगलिक कार्यक्रम हो सकता है किसी खुशी में। परिवार के अंदर किसी की सगाई पक्की भी हो सकती है। घर परिवार में आपको भाई बहन का पूरा सहयोग मिल सकता है। नए मित्र आपके बनेंगे जो आपके आगे जाके काम भी आएंगे। घर परिवार में कोई समस्या चल रही है तो हनुमान जी की उपासना करें, क्योंकि मंगल का असर आपकी राशि पर है तो इससे वो कम होगा। बात करते हैं आपके वैवाहिक जीवन और प्रेम जीवन को लेके। शादीशुदा लोगों के लिए महीना बहुत ही अच्छा रहने वाला है। शादीशुदा जातकों को संतान की प्राप्ति हो सकती है। वैवाहिक जीवन में पहले से कोई परेशानी चल रही है तो वो इस माह में कम होगी। अविवाहितों के लिए अच्छा रिश्ता आ सकता है। प्रेम जीवन इस महीने किसी बात को लेकर मनमुटाव रह सकता है। प्रेम जीवन में आप अपने प्रेमी की हर इच्छा पूरी करने की कोशिश कर सकते हैं। अपने प्रेमी से के बारे में भी सोच सकते हैं जो लोग बहुत दिनों से हैं एक दूसरे के साथ। जो लोग अकेले हैं उनके जीवन में कोई नया व्यक्ति आ सकता है।
बात करते हैं आपके स्वास्थ्य को लेके। इस माह आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। गिरने पड़ने के कारण छोटी मोटी चोट लग सकती है, तो इसमें सावधानी रखनी है आपको, थोड़ा सा जल्दबाजी ना करें किसी भी कार्य में। पेट से संबंधित रोग आपको थोड़ा बहुत मात्रा में परेशान कर सकते हैं। जिन लोगों को बीपी की समस्या है वो भी अपना ध्यान रखें क्योंकि बढ़ सकता है। ज़्यादा तेल और अधिक मिर्ची वाले मसाले वाले खाने से दूर रहें। अपने स्वास्थ्य को मजबूत बनाने के लिए सुबह घूमना शुरू करें, यानी कि मॉर्निंग वॉक आप शुरू करें। बात कर लेते हैं यात्रा को लेके। इस महीने के अंदर कुछ अच्छी यात्राएं आपकी हो सकती है। यात्राओं से आपको अच्छा धन लाभ भी मिल सकता है। यात्रा के दौरान किसी पुराने मित्र से मुलाकात भी हो सकती है। वाहन चलाते समय अतिरिक्त सावधानी रखें, नहीं तो छोटी मोटी चोट लग सकती है। अंत में बात करेंगे कि पूरा महीना लगभग कैसा गुजरेगा आपका। ये महीना आपके लिए बहुत ही शानदार रहने वाला, बहुत अच्छा महीना है। किसी प्रकार की ज़्यादा समस्या इस माह में नहीं है। भाग्य का आपको बहुत अच्छा साथ मिलेगा इसमें, यानी कि भाग्य आपका बहुत अच्छा है। आर्थिक स्थिति में अच्छा सुधार होगा। धन लेन देन में थोड़ी सावधानी रखनी है, नहीं तो नुकसान हो सकता है। व्यापार आपका बहुत अच्छा बढ़ेगा इस माह के अंदर, अच्छा लाभ होगा। नौकरी में अच्छा प्रमोशन हो सकता है, सैलरी बढ़ सकती है। छात्रों के लिए थोड़ा सा कमज़ोर है, आलस का भाव ज़्यादा रहेगा, तो ऐसा ना करें। घर के अंदर कोई मांगलिक कार्यक्रम हो सकता है। शादीशुदा लोगों के लिए महीना बहुत ही अच्छा है, ठीक रहने वाला है। जो लोग अकेले हैं उनके जीवन में कोई नया व्यक्ति आ सकता है। इस माह आपका स्वास्थ्य बहुत अच्छा है। यात्राओं से आपको अच्छा लाभ भी मिल सकता है। अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो इसको लाइक करें और शेयर करें। और अगर आप रोज़ का राशिफल अपने फ़ोन में देखना चाहते हैं तो हमारी KhushJivan की राशिफल को ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे आप रोज़ का राशिफल देख सकते हैं और अपनी राशि से संबंधित सारे वीडियोज़ देख सकते हैं। थैंक यू, धन्यवाद। खुश रहें और सुरक्षित रहें।